हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए जून 2022 की लव टैरो रीडिंग। और पिछले वीक मैंने आप लोगों के लिए पिक अ कार्ड रीडिंग अपलोड करी है। उनकी क्या ट्रू फीलिंग्स हैं, उनकी क्या ट्रू इंटेंशंस हैं आपके लिए, तो जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं ज़रूर देखें। और कौन से टॉपिक्स पे आप पिक अ कार्ड रीडिंग्स चाहते हैं वो भी कमेंट सेक्शन पे आप मुझे ज़रूर बताएं। इसी के साथ साथ अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। देखिए आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स, आपकी सब्सक्रिप्शन बहुत बहुत मायने रखती है। इनफैक्ट यही एक मोटिवेशन भी होता है नए वीडियो को बनाने के लिए। तो अगर आपको वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ खुल के लाइक करें, खुल के शेयर करें, खुल के कमेंट करें। और देखिए अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं जून 2022 की लव टैरो रीडिंग। तो चलिए वर्गोज आप लोगों के लिए देखें कि जून 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली जून मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं वर्गोज, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं ten of cups reverse and caged heart damaged. और देखिए केज्ड हार्ट डैमेज्ड का कार्ड कहता है कि पीछे कुछ टाइम से या फिर जून स्टार्टिंग में किसी चीज़ को लेकर बहुत एक तकलीफ़, बहुत एक परेशानी मन ही मन आप महसूस कर रहे हैं। कुछ वर्गोस को लिटरली ऐसे लग सकता है कि आपका दिल ही टूट गया और इसी वजह से या अदरवाइज़ भी एक घुटन, एक सफोकेशन भी मन ही मन आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए इन्हीं एनर्जीज़ के लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन केज्ड हार्ट डैमेज्ड के ऊपर टेन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप अपने Partner के साथ शादी चाह रहे थे, एक टुगेदरनेस हमेशा के लिए चाह रहे थे और कहीं कुछ टाइम से या जून स्टार्टिंग में आपको ऐसे लग रहा है कि ये पॉसिबल नहीं है या फिर ऐसा नहीं हो रहा है। और देखिए कुछ वर्गोस के लिए ये भी हो सकता है कि आपकी उनके साथ शादी की बात चल रही थी या फिर शादी फिक्स हो गई थी या फिर शादी होते होते रह गई और इसीलिए अगेन एक तकलीफ़, एक परेशानी आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए जो भी हो, कहीं मिड जून के लिए एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि आप पुरानी सारी ही चीज़ों को छोड़ के एक नई बिगनिंग अपने लिए चाह रहे हैं। और देखिए नई बिगनिंग भी सब वर्गोस के लिए डिफ़र कर सकती है। कुछ वर्गोस के लिए हो सकता है कि आप अपने करंट Partner के साथ नए तरीके से, नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं और कुछ वर्गोस के लिए हो सकता है कि आप इस Relationship को एंड करके नए इंसान के साथ अगेन नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं। और ज़्यादा मुझे लग रहा है वर्गोस कि आप नए इंसान के साथ अगेन नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं, क्योंकि एस ऑफ वॉन्ड्स के नीचे plenty of fish in the sea का कार्ड कहता है कि आप नए लोगों को एक्सप्लोर करना चाहते हैं, क्योंकि हो सकता है कि करंट Partner के साथ बहुत इश्यूज़ रहे हों, बहुत मसले रहे हों। और देखिए हमने केज्ड हार्ट डैमेज्ड के कार्ड में देखा भी कि काफ़ी तकलीफ़ भी आपने सही, और कहीं देखिए टेन ऑफ कप्स रिवर्स के भी कार्ड में हमने देखा कि शादी नहीं हो पा रही है या फिर आपको लग रहा है कि पॉसिबल नहीं है। और देखिए फिर से आप मूव ऑन करना चाह रहे हैं, नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, उसके लिए एक एंथुसियाज्म, एक्साइटमेंट भी रह रहा है, लेकिन देखिए इमोशनली आप हंड्रेड परसेंट नहीं महसूस कर रहे हैं, या मैं कहूँगी कि इमोशनली आप लो फील कर रहे हैं या आपके बहुत ज़्यादा मूड स्विंग्स हो रहे हैं। पुरानी बातें, पुराने जो भी वादे आपके Partner ने आपके साथ किए या फिर आपने अपने Partner के साथ किए, वो आपको बहुत ज़्यादा याद आ रहे हैं। और अब देखते हैं वर्गोस कि आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है वॉयलेट्स आर ब्लू लॉयल्टी। तो देखिए जो भी आप दोनों के बीच में चल रहा हो, कहीं मन ही मन आपके Partner के लिए बहुत एक डिवोशन, बहुत एक डेडिकेशन आपके लिए दिख रहा है और बहुत यू नो अगेन मैं कहूँगी लॉयल भी वो आपके लिए रह रहे हैं। वो चाह के भी आपके लिए गलत नहीं सोच पाते, गलत नहीं बोल पाते हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए देखिए एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि उनका बहुत ही एक कोल्ड एटीट्यूड है, बहुत ही एक आपको ऐसे लग सकता है कि इमोशंस मिसिंग हैं, फीलिंग्स मिसिंग हैं, ब्लंटली आपसे बात कर रहे हैं, कहीं लॉजिकली ज़्यादा चीज़ों को डील कर रहे हैं, माइंड से ज़्यादा चल रहे हैं। और देखिए कहीं एक डिटैचमेंट भी उनकी तरफ से आप महसूस कर सकते हैं। लेकिन देखिए डीपर लेवल के लिए अगेन मैं कहूँगी वॉयलेट्स आर ब्लू लॉयल्टी का कार्ड कहता है कि ऐसा नहीं है। और देखिए यहाँ पे इरोटिक एक्टिवेशन का कार्ड कहता है कि बहुत एक फिज़िकल अट्रैक्शन, फिज़िकल कनेक्ट आपके साथ महसूस कर रहे हैं, एक फिज़िकल इंटीमेसी मन ही मन बहुत ज़्यादा चाहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए एस ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि इस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। शायद देखिए उनको भी इस चीज़ का एहसास है कि प्रैक्टिकली चीज़ें पॉसिबल नहीं हैं या फिर रियलिस्टिक कॉन्क्रीट लेवल पे चीज़ें अगेन मैं कहूँगी मुमकिन नहीं हैं और इसीलिए शायद देखिए वो एक बहुत फिज़िकल अट्रैक्शन महसूस कर रहे हैं, लेकिन उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। और देखिए हार्ट स्टॉर्म का कार्ड कहता है कि वो भी कहीं जून एंड में बहुत एक उथल पुथल या मैं कहूँगी इमोशनल उथल पुथल महसूस कर रहे हैं, जैसे उनके दिल में, मन में एक तूफान सा आ गया हो और बहुत ज़्यादा अगेन मैं कहूँगी परेशान होते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए फिर से नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि आपको ज़ाहिर नहीं होने देंगे, आपको पता नहीं लगने देंगे, बहुत ही लॉजिकली हर चीज़ को डील करेंगे। और हो सकता है कि जून एंड में वो ट्रैवल भी करें या फिर देखिए एक मूवमेंट, एक शिफ्ट लाना चाह रहे हैं, आगे बढ़ना चाह रहे हैं। जो भी चीज़ें आप दोनों के बीच में चल रही हैं उन्हीं से ही रिलेटेड या फिर अपनी पर्सनल लाइफ से रिलेटेड एक क्लैरिटी चीज़ों को लेकर लाना चाह रहे हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी कि कहीं आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं, इनफैक्ट बहुत स्पीड से आगे बढ़ रहे हैं। और देखिए ये मूवमेंट भी सब वर्गोस के Partner के लिए डिफ़र कर सकती है। कुछ वर्गोस के Partner के लिए हो सकता है कि भाई आपके साथ ही आगे बढ़ना चाह रहे हैं, या फिर देखिए वो भी इस Relationship को एंड करके अकेले ही आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और देखिए मुझे ज़्यादा दिख रहा है कि कहीं वो अकेले ही आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और देखिए वर्गोस ये सिर्फ और सिर्फ जून मंथ की एनर्जीज़ हैं और जून मंथ में ऐसा दिख रहा है। ज़रूरी नहीं है कि हमेशा के लिए ही एक सेपरेशन या फिर एक you know ending beginning आप लोगों के लिए रहे। और अभी तो देखिए आप दोनों की एनर्जीज़ में ऐसा दिख रहा है। हम जून मंथ की अभी कार्ड्स रीड करेंगे, उसमें देखेंगे कि एक्चुअली जून मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जून मंथ के लिए देखें तो यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स दिख रहे हैं six of cups reverse and casual dating. और देखिए सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड कहीं पास्ट की बात करता है और ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। कुछ वर्गोस के लिए हो सकता है कि पास्ट में जो भी अच्छे पल आपने अपने Partner के साथ बिताए उनके बारे में आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं या फिर वो बहुत ज़्यादा आपको याद आ रहे हैं। कुछ वर्गोस के लिए हो सकता है कि किसी इंसान के साथ आप कैजुअल डेटिंग तो कर रहे हैं लेकिन कहीं आपका दिल दिमाग पास्ट में अटका हुआ है। और कुछ के लिए हो सकता है कि पास्ट के ही किसी इंसान के साथ एक कैजुअल डेटिंग आप कर रहे हैं। लेकिन देखिए जो भी हो, यहाँ पे सिक्स ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि बहुत एक स्टक एनर्जीज इस Relationship में रह रही हैं।
या फिर आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत एक स्टक एनर्जीज महसूस कर रहे हैं, जहाँ पे आगे तो बढ़ना चाह रहे हैं लेकिन आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। और देखिए वर्गोस, आपके लिए हमने एस ऑफ वॉन्ड्स में देखा था कि एक नई बिगनिंग आप करना चाह रहे हैं और आपके Partner भी कहीं मूव ऑन करना चाह रहे हैं। और देखिए जून मंथ के कार्ड्स कहते हैं कि अगेन आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं लेकिन नहीं बढ़ पा रहे हैं। और इसी से ही रिलेटेड हो सकता है कि कुछ रिस्क आप लोग ले रहे हैं। और देखिए यहाँ पे सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड हो सकता है ये भी कह रहा हो कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक ट्रैवल करना चाह रहे हैं लेकिन ट्रैवल नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए माइंड पॉजेसिवनेस का कार्ड कहता है कि कहीं जून एंड में बहुत एक पॉजेसिव, बहुत एक ऑब्सेसिव सी एनर्जीज इस Relationship में रह सकती हैं, जहाँ पे आप दोनों को ही ऐसे लग रहा है कि भाई you know आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हुए हैं। अगर वर्गोज आप किसी और से बात करते हैं तो आपके Partner बहुत जेलस फील करते हैं, और आपके Partner भी किसी और से बात करते हैं तो आप भी बहुत एक जेलसी महसूस कर रहे हैं। लेकिन देखिए आपके Partner जो भी महसूस कर रहे हैं कहीं उसको आपको जाहिर नहीं होने देंगे, क्योंकि देखिए उनके कार्ड्स में हमने बहुत ही क्लियरली देखा था कि डीपर लेवल पे एक इमोशंस हैं, डेडिकेशन है, डिवोशन है, फिज़िकल कनेक्ट भी महसूस कर रहे हैं, या फिर फिज़िकल अट्रैक्शन मैं कहूँगी महसूस कर रहे हैं, फिज़िकल इंटीमेसी चाह रहे हैं, लेकिन आपको जाहिर नहीं होने दे रहे हैं। और देखिए यहाँ पे क्वीन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि या तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक हो रहे हैं, या फिर प्रैक्टिकल तरीके से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं लेकिन उतना प्रैक्टिकल नहीं हो रहे हैं। और देखिए जो भी हो, यहाँ पे क्वीन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि कहीं you know realistic या फिर कॉन्क्रीट लेवल पे कुछ खास जून मंथ में इस Relationship में नहीं हो रहा है। कुछ कमिटमेंट, स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक अगेन जून मंथ में नहीं महसूस करते हुए दिख रहे हैं। तो ये था वर्गोस आप लोगों के लिए जून 2022 की Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।